वेल्कम दोस्तो एक बार फिर टू फैन बलेज आज है सूपर संडे और ये है 7.30 पीम का मैच हाइडरबाद वसेस कॉलकटाका अगर कल के जो 7.30 मैच की बात की जाए तो अल्मोस्ट परफेक्ट टीम वन्स अगेन रुतुराज गायकवाड को मैंने वाइस कैप्टन मनाया था सेंचरी मार गया एविन लुएस था टीम में यशास्वी जैस्वाल था टीम में रवी जड़ेजा था टीम में चेतन सकारिया था उसकी विकेट आई और शारदूल ठाकुर था जिसके 2 फर 30 के फिगर रहे और विनर प्रेडिक्शन मैने बोला था एक पंट लेते है और बोलते है राजिस्थान माच जीतेगा और राजिस्थान माच जीता तो अगर आप देखेंगे लास्ट 4-5 डेस से बिलकुल अकुरेट टीम भी आ रही है लेट्स होब इस फॉर्म कंटिनूज इस वीडियो में सब कुछ है आप लोग के लिए अग में KKR Sunrises Hyderabad को हरा चुकी है वेल हैडरबाद अब प्लेओस पे पहुच नहीं सकती तो इस प्लेओस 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 अगर जीती ने टरुट इस गुट इनव तो वालिफाइबस तीम के बीच का है इसकोर 209 पे 3 है Sunrises का IPL 2017 में और लोग स्कूर 128 फर 7 है वो भी Sunrises का IPL 2017 में ही सबसे दाधा रंस वेल Sunrises Hyderabad से इस डेविद वोरनर विद 619 रंस, 4.5 centuries and 2 centuries to his name versus KKR पिछले माच में इसने 3 of 4 बनाय थे and we all know कि David Warner has already played his last match ever for Sunrises Hyderabad और दूसी तरफ वीद नितिश राना विद 261 रंस and 2.5 centuries versus Sunrises और इसने पिछले माच में 80 of just 56 बॉल्स मारे थे सबसे दाधा wickets it is out of form, out of source, Bhuvaneshwar Kumar बढ़ 20 wicket है इसकी versus KKR, 1 for 45 था लास ता लास ताइम और दूसी तरह वीद सुनील नरायन विद 10 wickets to his name और एक्सेलेंट एकॉनमी रेट as well versus Sunrises और ये पिछला माच खेला नहीं था जब दोनों टीम्स ने एक दूसरे के अगेंस्ट खेला था आज है वापिस दुबाई में माच और दुबाई में हाइस स्कोर 219 पे 2 है Sunrises हाइडरबाद का ही पिछले IPL और लोइस स्कोर 109 ओल आउट है RCB का पिछले IPL हाइस रंचेस भी पिछले IPL 181 की रही थी और लोइस डिफेंड पंजाब ने किया था 126 का स्कोर और पिछले IPL कितने माच होए थे दुबाई के ग्राउंड में 26 माच और आवरिज फर्स इनिंग काफी हाई रहा था 172 का और आवरिज सेकंड इनिंग 149 का बाटिंग फर्स 15-8 से अडवांटेजियस था मगर इस IPL अब साथ माच हो चुके है अवरिज फर्स इनिंग थोड़ा लोवर रहा है 160 का अवरिज सेकंड इनिंग 151 का और बोलिंग फर्स 4-3 से अडवांटेजियस है Sunrisers का अच्छा रेकॉर्ड है 7 wins है 5 losses है इस ground पे दूसरी तरफ KKR have 2 wins and 3 losses on this ground दोस्तों हमने अभी तक देखा है कि dew आई है and high humidity रही है दुबाई में आज इतनी high humidity नहीं होने वाली है 55-60% के बीच में होईगी warm day 31 degrees temperature so I have a feeling कि आज शायद dew ना आए और यह जो wicket है it is the best wicket to bat on out of all 3 wickets in this IPL Abu Dhabi, Sharjah और यहां की एक hardness है wicket में तो bounce मिलता है और थोड़ा सा help मिलती है fast bowlers को they are the ones that are taking most of the wickets आप देख सकते है Pacers ने यहाँ पे 60 wickets लिया है compared to 22 wickets for the spinners but because bounce है wrist spinners को भी आज शायद थोड़ी purchase मिल सकती है someone like Rashid Khan can do well but mainly you go for variation bowlers on this wicket and जैसे मैं बोलो recently due आई है आज शायद ना आई but 150 plus total बनेगा एक तरफ की हाँ पे boundary काफी बड़ी है and overall इस second leg में कितने चक्के लग चुके है 157 sixes well I will say अगर due set in होती है last 3 out of 3 games team chasing first जीती है so I feel don't know teams की strategy तो यही होएगी due or no due to field first playing 11s well Sun Rises Hyderabad I don't think really और कोई change कर सकती है they've tried everything same ही team expect करिये KKR के लिए हो सकता है Tim Seifert की जगा they get someone like Shaqib Alassan in फोड़ी सी bowling भी करेगा late order batting भी करेगा so he makes a good pick Russell अभी भी unfit है तो वो वापिस अभी नहीं आएगा standard performance कौन है Jason Roy well he started off well पिछले माच में 2 ही राना है मगर उससे पिछले माच में 60 or 42 बाल्स आए Jason Holder 6 wicket है 2-3 wicket होल्स है इसके last 3 games में पिछले माच में 3 for 19 थे and team match पहले इसने 47 not out with the bat भी मारे है Venkatesh Ayer has been the find of the season he started this IPL leg with 41 not out followed it with 53 फिर 14 राना है 34, 9, 45, 74 not out these have been his scores in the second leg of the IPL Sunil Arayan इसकी भी पिछली 4 game अप्छी रही है आप देख सकते हैं 7 wickets है इसकी रास 4 game में and डेथ में बोलिं कर रहा है तो wickets उठा सकता है and Varun Chakravarti well he has been very economical plus 6 wicket है इसकी second leg में but 2 बारी इसने 2 wickets याजादा लिया पिछली बार दोनों टीम्स ने एक दूसरे के अगेंस खेला that was match 3 of this IPL in Chennai KKR वो माच जीती थी मगर कैसे well KKR ने पहले बाटिंग की थी Rana ने बनाय थे opening करके 80 of 56 balls and Rahul Tripathi ने 53 of 29 Rashid Khan के 2 for 24 के figures थे मगर KKR मैनेज 187 for 6 but Sunrisers का लग रहा था they might chase it down Pande ने मारे थे 61 of 44 best ओ जो स्टीम में नहीं है उसने मारे थे 55 of 40 Prasid Krishna ने ली थी 2 for 35 but 10 runs short रह गई Sunrisers Hyderabad कौन है आपके captain vice captain options well captain में Jason Roy especially GL में आप captain मिना सकते है Jason Roy को चल गया तो ही bats with high strike rates as well तो उसके भी points मिलेंगे आपको and बड़े run माल लेता है Sunil Aran back and ball दोनों से कुछ कर रहे but more ball से कर रहे and death में बोलिं कर रहे but सबसे safe captain option अब हो रहा है Venkates a year bowling भी कर रहे batting opening कर रहे run आरे है wickets आरी है he's in prime form we should take advantage vice captain में Shubman Gill है I predict him to do well today Rahul Tripathi है he's scoring those 50s as well and then you have Kane Williamson from the Sunrisers team maybe he wants to end this season on a high by scoring a couple of more 50s and इसले performer prediction मेरा batsman है Kane Williamson I feel उसका अज 50 आएगा and Rashid Khan with the ball है and bat and ball from KKR में है Shubman Gill and Varun Chakravarti but मेरा जो पंट पिक है Jason Holder from Sunrisers Hyderabad Sunil Narayan from KKR but मेरा विनर प्रेदिक्शन I'll go for a Kolkata Night Riders victory आगे बढ़ने से पहले दोस्तो प्लीज फैनलेज को टेलिग्राम पे फॉलो करना ना भूलिए t.me slash फैनलेज है हम यहाँ पे क्या मिलते है आपको final squads मिलते है playing 11s and उसके बाद दो टीम्स मिलती है head to head or GL की and then second inning fantasy की भी टीम मिलती है so please guys make sure to follow on telegram मुझे please instagram पे जरूर follow करिये मैं हूँ at akul dhingra description में मेरे instagram का भी link है telegram का भी link है और हमारे बल्ले बाजी की आप का भी link है क्यों बल्ले बाजी की आप होनी है आपके पास well because इस वीडियो में आपको 5K free league code मिल रहा है कैसे खेलेंगे अगर बल्ले बाजी की app नहीं होईगी तो दोस्तों दो teams आप लोगों के लिए team 1 बात करते है this is a very good head to head team यहाँ पे वृद्धिमान साहा को रखा है by the way very underrated run आ सकते हैं इसके भी Jason Roy है and Kane Williamson है vice captain मेरा because I'm predicting him to do well then I have Rahul Tripathi Shubman Gill Sunil Narayan Venkatesh Iyer को मैंने captain बना है आप चाहे इस team में Sunil Narayan and Shubman Gill में से किसी को भी captain बना सकते हैं and अगर चाहे Jason Holder को भी vice captain बना सकते हैं मेरी team में Jason Holder भी है as you can see Rashid Khan है Varun Chakravarti है and Shivam Mavi है आप चाहे तो Shivam Mavi की जगह यहाँ पे team Saudi को भी ला सकते है and by chance अगर Locky Ferguson is back in action he comes in for Shivam Mavi in this team very good head-to-head contest team है team 2 की बात करते है यह जी-ल में भी यूस हो सकती है यह पे मेरे all-rounders को captain vice captain बना रहे है but पहले बात करते है Vridhman Saha I've got Manish Pande in for Jason Roy यहाँ पे and I've got Tripathi की जगह Nitish Rana into the squad मेरे all-rounders same है as team 1 मगर मैंने captain Sunil Narayan को बना दिया है and vice captain मैंने Jason Holder को बना दिया है bowling में मैंने Saudi death bowler Sid Call को लिया हूँ with Rashid Khan final teams हमेशा की तरह आपको मिलेंगी telegram पे तो please telegram पे follow करिए नीचे description में link है हमारे telegram का and ये है आप लोगों के लिए इस नाच का 5K free league code दोस्तों हमेशा की तरह 3-3 बार में आपके लिए week में free league code लाता हूँ CTKKRSRH ये है free league code for this game free में join करी है real money जीती है मगर single entry है तो best team बनाने की कोशिश करी है in this free league मैं आपको अगले वीडियो में फिर मिलूँगा goodbye, good luck to you all this is Akul Hingra signing out